राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। आप सभी को ये जो टॉपिक है आज का बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे ख्याल से भारत की हर महिलाओं के साथ या फिर मैं किसी भी महिला की बात करूँ, उसके साथ ये घटना कभी ना कभी घटित हुई होगी कि आपने व्रत रखा है, अचानक से आपके पीरियड्स आ गए, ठीक है ना? आपने सुबह की पूजा अर्चना वंदना कर ली, उसके बाद आपके पीरियड्स आ गए। फिर आप कंफ्यूज होते हो कि मैं व्रत को तोड़ दूँ या फिर मेरा व्रत संपूर्ण माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। मैं प्रॉपर पूरी तरीके से व्रत रख चुकी थी, अब मेरे पीरियड्स आ गए हैं, अब मैं पूजा अर्चना वंदना शाम की नहीं करूंगी तो व्रत पूर्ण माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। बहुत सारी महिलाओं के साथ ऐसा भी हुआ है कि वो कोई हवन वगैरह इत्यादि कर रही हैं तो अचानक से उनके पीरियड्स आ गए, क्योंकि आजकल कलयुग है और कलयुग में हर किसी की जो पीरियड्स है वो इनरेगुलर है, ठीक है ना। जिनके रेगुलर है, टचवुड मेरे तो बहुत अच्छी तरीके से रेगुलर, जिनके रेगुलर है उन पे भगवान की ये समझ लीजिए आप विशेष विशेष कृपा है, क्योंकि हर पांच में से एक महिला, एक या दो महिला के जो पीरियड्स हैं वो इनरेगुलर ही हैं। कभी कब आ रहे हैं, कभी कब आ रहे हैं, कभी फ्लो अच्छा नहीं आ रहा, लॉट्स ऑफ रीजन है, ठीक है ना। तो किसी को अपने पीरियड्स की जो डेट है वो इत्यादि याद नहीं रहती है, या फिर पीरियड्स अचानक से आ जाते हैं और हम पूजा पाठ कर चुके होते हैं, तो क्या हमें व्रत तोड़ देना चाहिए, क्योंकि अब तो हमारे पीरियड्स आ गए, अब हम शाम की पूजा अर्चना वंदना नहीं कर पाएंगे, तो ऐसे में हमारा व्रत मान्य होगा या नहीं होगा, या फिर हम कोई हवन इत्यादि कर रहे हैं, अचानक से हमारे पीरियड्स आ गए है, तो क्या हमें हवन इत्यादि संपूर्ण करना चाहिए, वो हमारा हवन इत्यादि मान्य होगा नहीं होगा, इसके ऊपर आज मैं इंपॉर्टेंट वीडियो बनाने वाली हूँ। देखिए ये जो पीरियड्स की प्रॉब्लम है ये भारत में हर महिलाओं को होती है, तो इसका सामना आपको कभी ना कभी करना पड़ जाता होगा। लेकिन अगर आप, पहले मैं व्रत की बात कर लेती हूँ, फिर मैं किसी पूजा अर्चना की बात कर लेती हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपने एकादशी का व्रत रखा, मैं एक एग्जाम्पल ले रही हूँ, आपने कोई भी व्रत रख सकते हो, मैं एकादशी के व्रत का एग्जाम्पल ले रही हूँ। आपने एकादशी का व्रत रखा, आपके पीरियड्स आने वाले हैं एक या दो दिन में, आपने एकादशी की पूजा अर्चना वंदना कर ली, सुबह सुबह आपने लड्डू गोपाल को स्नान करा लिया, सुबह सुबह आपने लड्डू गोपाल को वस्त्र इत्यादि पहना दिए, आपने संकल्प ले लिया, आपने कथा पढ़ ली, आपने आरती कर ली। जैसे ही आपने आरती खत्म करी और आप अपने मंदिर से बाहर निकले, वैसे ही आपको पीरियड्स आ गए। अब आप बड़ी दुविधा में पड़ जाते हो, दीदी हमारा व्रत अब पूरा होगा या नहीं होगा, अब हमारे पीरियड्स आ गए, अब हम कुछ खा ले क्या, अब हमारा व्रत मान्य होगा नहीं होगा। शास्त्र क्या कहते हैं? शास्त्र कहते हैं कि स्त्री की जो ये ऋतुचर्या होती है, स्त्री का जो ये पीरियड्स वाला टाइम होता है, जब भी वो कोई भी शुभ कार्य कर रही हो और उस टाइम पे पीरियड्स आ जाए तो उनको वो शुभ कार्य उसी समय पे विश्राम कर देना चाहिए। विश्राम करके भगवान से क्षमा प्रार्थी मांगने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप भगवान जानते हैं कि ये सब एक ऋतुचर्या है और ये सब होना ही होना है। शास्त्र कहते हैं कि आपका, जैसे कि आपने पीरियड्स में आपका पीरियड्स अचानक से आगे आपका व्रत है, आपने पूजा अर्चना वंदना कर ली, तो आपको व्रत खंडित नहीं करना चाहिए, आपको पूरा दिन अपना व्रत रखना चाहिए, लेकिन शाम की पूजा अर्चना वंदना नहीं करनी चाहिए। भगवान सर्वव्यापी है, सर्वस्व है, उन्हें सब जानकारी है, तो वो आपका जो व्रत है वो एक्सेप्ट किया जाता है। आपका जो व्रत है, जो दूसरे लोग व्रत करते हैं जिनको उतने पुण्य की प्राप्ति होती है, आपको भी उतने ही पुण्य की प्राप्ति होगी। किसी व्रत के दौरान अचानक से पीरियड्स आने पे व्रत खंडित नहीं किया जाता है। किसी भी व्रत के दौरान आपके अचानक से ये पीरियड्स आ गए तो वो चीज खंडित नहीं होती है, वो चीज अशुद्ध नहीं होती है। आप अशुद्ध अवस्था में हो गई हो लेकिन वो चीज अशुद्ध अवस्था में नहीं कि हाँ, जब आपको पता चल गया, फॉर एग्जाम्पल पूजा करते करते आपको पता चल गया, तो आपको तुरंत पूजा अपनी क्लोज कर देनी चाहिए और हाथ जोड़ के वहां से निकल जाना चाहिए। ठीक इस प्रकार अगर पूजा हो गई है तो अच्छी बात है, शाम की पूजा नहीं करोगे, लेकिन अगर आपकी पूजा होते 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 आधी अधूरी है, फॉर एग्जाम्पल एकादशी में आपने लड्डू गोपाल को स्नान कराया, स्नान कराने के बाद जैसे ही आपने आरती का दिया जलाया वैसे ही आपके पीरियड्स आ गए, तो आपको हाथ जोड़कर वहीं से निकल जाना चाहिए। उससे आगे की पूजा अर्चना वंदना, उससे आगे की पूजा अर्चना वंदना आपको नहीं करनी चाहिए, वहीं पर विश्राम कर देना चाहिए। आपको संपूर्णतः पूजा का फल मिलेगा ही मिलेगा। दूसरी बात, कभी-कभी ऐसा होता है कि हवन इत्यादि हमारे घर पे चल रहा होता है, हवन इत्यादि चल रहा है और आपको पीरियड्स आ गए, तो कहते हैं, शास्त्र कहते हैं कि हवन से जब तक हजन हवन संपूर्ण नहीं हो जाता, चाहे किसी की मृत्यु हो जाए, आपको हवन आधा अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे किसी की मृत्यु हो जाए, आपको उसी अवस्था में संपूर्ण करके उसके बाद खड़े होना चाहिए। हाँ, आपको आरती वगैरह नहीं करनी है, लेकिन आपको हवन इत्यादि संपूर्ण करना है। हवन में कोई आहुति वगैरह नहीं डाले, लेकिन आप उस जगह पे बैठे रहोगे। अचानक अगर बीच में आ जाते हैं, पहली बात तो अगर आपको ज्ञात है कि आने वाले हैं, पेट में दर्द होता है, माना कि पीरियड्स इनरेगुलर है, लेकिन हमको ये अच्छी तरीके से पता होता है कि पीरियड्स आने से पहले जो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि पेट में क्रैम्प्स पड़ना, पेट में दर्द होना, काक मसल्स में पेन होना, बहुत सारे सिम्टम्स हमारी बॉडी में पहले से उत्पन्न हो जाते हैं। अगर आपकी बॉडी में पहले से सिम्टम्स उत्पन्न हो गए तो आप कोई बड़ा ऑर्गेनाइज, बड़ा चीज आप मत कीजिए, जैसे कि कोई विशाल भंडारा हो गया, कोई विशाल हवन हो गया। लेकिन अगर आपको पहले से नहीं पता चलता है, किसी किसी के साथ ये सिम्टम्स नहीं होते हैं, पेट वेट में दर्द नहीं होता और अचानक से ये आ जाते हैं, तो आपने जो कार्य जहां पे कर रहे हैं वहीं पे आपको वो कार्य समाप्ति की ओर लेके जाना चाहिए। अगर व्रत है तो व्रत को तोड़ना नहीं चाहिए। पूजा अर्चना वंदना हो गई है उसके बाद साफ और पूजा नहीं करनी चाहिए, लेकिन व्रत को आपको एनी how हर तरीके से संपूर्ण करना चाहिए। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि पूर्णमासी का व्रत है, बिना चांद को अर्घ दिए हम तो व्रत नहीं खोल सकते हैं, फिर हम क्या करें, पीरियड्स के टाइम चांद को अर्घ दिया जाता है। याद रखिए, पीरियड्स के टाइम आप चांद को अर्घ दे सकते हो, पीरियड्स के टाइम आप चांद को एक लोटा ले लीजिए, लोटे में थोड़ा सा हल्का सा दूध डाल लीजिए, थोड़ी सी चीनी डाल लीजिए और छत पे जाइए, चाँद को अर्घ दीजिए और उसके बाद आप अपना व्रत को विश्राम कर सकते हैं। लेकिन मंदिर में प्रत्यक्ष रूप से नहीं जा सकते। मंदिर की पूजा अर्चना वंदना आप प्रत्यक्ष रूप से नहीं कर सकते हैं। अगर आप अपनी कुंडली मुझसे दिखवाना चाहते हैं तो नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। आपका बच्चा जॉब करेगा, आपका बच्चा बिज़नेस करेगा, आपका बच्चे का फ्यूचर क्या होना चाहिए, उसको कौन सी साइड लेनी चाहिए, क्या करना चाहिए, सभी जानकारी मैं आपको व्हाट्सएप के माध्यम ये सभी जानकारी मैं आपको फ़ोन के माध्यम से प्रोवाइड कराती हूँ। ये कुंडली देखने के थोड़े से चार्जेस है, कुंडली देखना बिल्कुल भी फ्री नहीं है। आपका हस्बैंड का बिज़नेस नहीं चल रहा, अगर वो बिज़नेस करें तो किस चीज़ का बिज़नेस करें, जॉब करें तो किस फ़ील्ड में जॉब करें ताकि उनको सक्सेस मिल पाए, आपका सक्सेस नंबर क्या है, लकी नंबर क्या है, लकी कलर क्या है, क्या आपकी कुंडली में कोई राजयोग है या नहीं, ये सभी जानकारी आप मेरे से कुंडली के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक से सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा।